Hello everyone, welcome to Takshila Learning. तो आज के हमारे इस वीडियो में हम इंग्लिश की quiz नंबर 3 डिस्कस करेंगे एंड आज का टॉपिक है हमारा idioms and phrases. तो मुहावरे और जो कहावतें उन पे भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं एंड बेसिकली 5 क्वेश्चंस होते हैं जो इस टॉपिक से कवर होते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो इडियम and phrases से क्वेश्चन आते हैं, बेसिकली 5 क्वेश्चन आएंगे एंड आपको डायरेक्शन जो है इसके लिए दी जाएगी। सो डायरेक्शन है for question number 1 to 5 is the given question has a statement with an idiom in it which has been mentioned in bold। यानी कि आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा जिसमें एक स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट में आपको एक इडियम दिया गया है जो कि यहाँ पे अंडरलाइन किया गया है एंड बोल्ड में है। आपको उस इडियम का यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो इन क्वेश्चंस में मीनिंग बताना होता है। तो आपको 5 वर्ड्स दिए जाएंगे, उसमें से आपको बताना है कि करेक्ट जो मीनिंग है उस पर्टिकुलर बोल्ड जो आपको इडियम दिया है उसका। So the statement is followed by 5 options. Pick the option that best explains the meaning of idiom as used in the statement. तो statement में जो idiom use किया है आपको basically उसका best explain जो कर रहा है word वो choose करना है 5 options में से। अब इसके क्वेश्चन किस तरीके के होंगे, तो क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, the company was keen at cutting down on employee overheads in order to make the business profitable. यानी कि कंपनी जो है वो कीन थी कट डाउन करने के, एम्प्लॉय का जो ओवरहेड होता है तो एम्प्लॉयज का ओवरहेड्स को कट करने की यहाँ पे कंपनी कीन है। क्या, क्यों? क्योंकि in order to make business profitable, कि बिजनेस को प्रॉफिटेबल बना सके। तो आपको यहाँ पे बोल्ड में एंड अंडरलाइन वर्ड दिख रहा है जिसे कि मैंने हाईलाइट किया है। आपको एग्जाम में हाईलाइट ये नहीं मिलेगा, लेकिन यस आपको ये बोल्ड मिलेगा एंड अंडरलाइन भी मिलेगा। तो आपको इस बोल्ड और अंडरलाइन वर्ड यानी कि इडियम का जो है एग्जैक्ट मीनिंग जो डिक्टेट कर रहा है, एक पर्टिकुलर वर्ड दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे हमें 5 ऑप्शंस गिवन है which are reduce, spike, ensure, elongate and affiliate. तो हम इन 5 में से हमें एक वर्ड चूज करना है जो इस इडियम को बेटर वे में डिफाइन कर सके। तो यहाँ पे बेसिक हमारी वोकैब का भी चेक होता है, यस, क्योंकि आप वर्ड्स देखोगे तो आपको वर्ड जो है अलग अलग मिलेंगे, आपको मीनिंग नहीं दिया गया, वर्ड दिया गया है, तो आपको मीनिंग रिलेट करने हैं कि इसका और इस वर्ड के मीनिंग से रिलेशन है। बेटर अगर वो एक्सप्लेन कर रहा है तो वही हमारा आंसर होगा। तो यहाँ पे आपकी वोकैब भी होगी और आपका साथ साथ इडियम और फ्रेज जो है वो भी कवर अप हो रहा है।
तो एज इसके ऑप्शंस हमें यहाँ पे 5 नजर आ रहे हैं, which are reduce, spike, ensure, elongate and affiliate. तो यहाँ पे कट डाउन की बात हो रही है। बेसिकली हमें जो पढ़ के समझ आया है स्टेटमेंट से कि यहाँ पे कट डाउन करने की बात हो रही है जो एम्प्लॉयज को ओवरहेड्स दिए जाते हैं। तो यस यहाँ पे Reduce की, तो यस इसको Reduce करने की बात हो रही है। Reduce का मतलब होता है किसी भी चीज को डिक्रीज करना। तो यस यहाँ पे Reduce करने की बात हो रही है, तो ये हमारा ऑप्शन हो सकता है। Then spike, spike होता है जैसे हम बोलते हैं कि Spike है, शार्प है। शार्प अगर कोई भी चीज होती है, पॉइंटेड जिसे बोलते हैं, उसके लिए हम Spike यूज करते हैं। लेकिन इसका शार्प इंक्रीज के लिए भी यूज किया जाता है कि किसी भी चीज में शार्प अगर इंक्रीज हो रहा है तो वहां पे भी हम Spike का यूज करते हैं। तो यहाँ पे कटिंग डाउन की बात है, इंक्रीज की बात नहीं है। That is why हमारा ये ऑप्शन यहाँ से गलत हो जाता है। Then ensure यानी कि किसी भी चीज के लिए श्योरिटी देना, तो उसको बोलते हैं इंश्योर। तो यहाँ पे ये कंपनी को इंश्योर नहीं कर रही है, लेकिन कटिंग डाउन करने की बात कर रही है, तो यानी कि ये ऑप्शन भी हमारा गलत है। Then elongate, elongate का मीनिंग होता है किसी भी चीज को खींच के बड़ा कर देना, एलोंगेट करना, उसको बढ़ाना। यहाँ पे कटिंग डाउन की बात है, बढ़ाने की नहीं है। That is why ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो जाता है। Then next है Affiliate. Affiliate होता है किसी भी चीज को दूसरे से एसोसिएट करना, यानी कि किसी का भी एसोसिएशन होता है जो, सो किसी के साथ एसोसिएट करना मीनिंग होता है इसका Affiliate. तो Affiliate का ये मीनिंग है। एंड यहाँ पे कोई ऐसा एसोसिएट करने की बात नहीं हो रही है, सीधा सीधा एम्प्लॉयज के ओवरहेड्स कट करने की बात हो रही है। That means यहाँ पे हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है, आंसर है हमारा, it is reduce, यानी कि डिक्रीज की बात हो रही है। एंड कटिंग डाउन का सीधा सीधा मतलब बेसिक डिक्रीज ही होता है, यानी कि हमारा जो यहाँ से करेक्ट आंसर हमें मिलता है it is option number A, यानी कि reduce. The phrase cutting down is used to show the reduction from the previous value, क्योंकि कटिंग डाउन का जहां जो यहाँ पे मीनिंग है ये शो कर रहा है रिडक्शन को, कि प्रीवियस वैल्यू से Reduce करने की बात हो रही है, कट डाउन करने की बात हो रही है। So option number A reduces correct option. Now question number 2, it was difficult to put up with the nagging relatives during the growth years. It was difficult है क्या करना, पुट अप विद, कि पुट अप करना नैगिंग रिलेटिव्स के साथ। नैगिंग यानी कि जो अनोइंग होते हैं, अनोइंग हम बोल सकते हैं रिलेटिव्स, हालांकि ज्यादातर अनोइंग होते हैं, तो अनोइंग इन the sense कि वो थोड़ा टोका टाकी करते रहते हैं एंड मतलब यस नाग करते रहते हैं, तो नैगिंग रिलेटिव्स होते हैं। सो ग्रोथ ईयर्स में उनको डिफिकल्ट होता है ऐसे रिलेटिव्स के साथ पुट अप करना। तो यहाँ पे हमें the to put up with ये अंडरलाइंड एंड बोल्ड लेटर्स में है, यानी कि इसका हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, करेक्ट वर्ड जो कि इसका मीनिंग डिपिक्ट करे।
ऑप्शंस हैं हमारे पास decorate, issue, endure, ricochet and prioritise. तो ये हमारे पास 5 ऑप्शंस हैं जिसमें से हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो यहाँ पे नैगिंग रिलेटिव्स के साथ पुट अप विद की बात हो रही है, तो ऑप्शन नंबर ए Decorate यानी कि सजाना, तो फॉर श्योर ये तो हमारा गलत ऑप्शन है। यहाँ पे कोई डेकोरेट नहीं हो रहा है, पुट अप कर रहे हैं। इशू, तो इशू होता है कि कोई पर्टिकुलर किसी भी बात को लेकर इशू हो जाता है, तो यहाँ पे इशू भी नहीं है नैगिंग रिलेटिव्स के साथ, बट पुट अप करने की बात हो रही है, तो ये भी हमारा गलत ऑप्शन है। Then endure, तो इंड्योर का यहाँ पे मीनिंग होता है कि किसी भी चीज को गो थ्रू करना, तो यानी कि कुछ झेलने से भी हम कह सकते हैं, या फिर आप कोई ऐसी सिचुएशन है जिससे आप गो थ्रू हो रहे हैं, तो वो भी इसका मीनिंग हो सकता है। तो बेसिकली यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंगली ये फिट बैठ रहा है, तो इंड्योर इसका यहाँ पे सही आंसर हो सकता है। नेक्स्ट ऑप्शंस भी देखते हैं हम। Then next है हमारा रिकोशेट। रिकोशेट होता है बेसिकली रिबाउंड ऑफ करना किसी भी एक पर्टिकुलर सरफेस से। अब ये बुलेट की भी बात हो सकती है कि रिकोशेट हो रही है यानी कि रिबाउंड बैक ऑफ कर रही है, तो बेसिकली इसका मीनिंग यहाँ से रिबाउंड ऑफ होता है, जो कि इसका यहाँ पे कोई यूज नहीं है, तो ये भी हमारा गलत ऑप्शन है। Then prioritise, prioritise करना यानी कि किसी चीज को प्रायोरिटी देना, यानी कि आप किसी भी चीज को डेजिग्नेट कर रहे हो या ट्रीट कर रहे हो जैसे आपके लिए वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम कहते हैं प्रायोरिटाइज करना। तो यहाँ पे नैगिंग रिलेटिव्स की बात है तो उनको प्रायोरिटाइज करने की बात तो फॉर श्योर नहीं हो रही है, उनको प्रायोरिटाइज नहीं कर सकते क्योंकि ग्रोथ ईयर्स है तो काम को प्रायोरिटाइज किया गया है। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट ऑप्शन आता है it is endure, कि इंड्योर करना मुश्किल हो जाता है नैगिंग रिलेटिव्स के साथ जब हमारे ग्रोथ ईयर्स होते हैं, क्योंकि हमें काम पे भी फोकस करना होता है एट that particular time. तो यहाँ पे हमारा करेक्ट जो आंसर आता है it is option number C, endure. To put up with means to tolerate और इंड्योर, कि किसी भी चीज को टॉलरेट करना या फिर इंड्योर करना इसका मीनिंग है to put up with. Now question number 3, the commissioner advised the fugitives to turn in themselves to get some legal respite. तो कमिश्नर ने एडवाइस किया जो फ्यूजिटिव्स थे कि अपना टू टर्न इन देमसेल्व्स, खुद को टर्न इन कर लें to get some legal respite. Legal respite यानी कि कुछ जो बोलते हैं हम थोड़ा बेटर हो सके, कुछ ईजी हो सके। सजा की यहाँ पे बेसिकली बात हो रही है एंड फ्यूजिटिव्स की बात हो रही है। तो कमिश्नर एडवाइस कर रहा है फ्यूजिटिव्स को कि अपने आप को यहाँ पे टर्न इन कर लो, यानी कि जो भी बोल रहे हो टर्न इन कर लो खुद को, सो that आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे जो लीगल रिस्पाइट है वो मिल सके। तो ऑप्शंस हैं हमारे Lessen, accentuate, retard, liberate and surrender. तो यहाँ पे कमिश्नर किस चीज के बारे में बात कर रहा है? तो टू टर्न इन का हमें बेसिक मीनिंग बताना है। तो लेसन का मतलब होता है किसी भी चीज को कम करना। तो फ्यूजिटिव्स को वो कम करने के लिए नहीं कह रहा है, बल्कि टू टर्न इन करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे लेसन जो है ये हमारा करेक्ट ऑप्शन नहीं है। Then accentuate, accentuate का बेसिक मीनिंग होता है किसी चीज को पॉइंट आउट करना। तो असेंचुएट यहाँ पे किसी चीज को वो पॉइंट आउट करने की बात नहीं कह रहे हैं। तो टू टर्न इन का मतलब यहाँ पे फॉर श्योर किसी को पॉइंट आउट करना तो नहीं है, यानी कि हमारा ये ऑप्शन भी यहाँ पे गलत होता है। Then retard, retard यानी कि किसी भी चीज को कम करना, रिटार्ड करना, उसको डिक्रीज करना। तो ये भी यहाँ पे इसका मीनिंग नहीं है, वो उसको रिटार्ड करने की बात नहीं कर रहा है कि उसको जैसे हम बोलते हैं ना कि मेंटली रिटार्ड है, कि मेंटली उसके पास थोड़ा कम है, तो रिटार्ड यहाँ पे वो रिटार्डेशन ही है, कम है। तो यहाँ पे टर्न इन करने की बात है, कम करने की बात नहीं है, तो ये भी हमारा करेक्ट ऑप्शन नहीं है। Then next option है लिबरेट। लिबरेट यानी कि किसी भी चीज से लिबरेट करना, यानी कि आपको आज़ादी है, लिबरेशन है कि आप कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ पे वो फ्यूजिटिव्स को लिबरेट होने के लिए भी नहीं कह रहा है, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे हमारा गलत होता है। Now last हमारा ऑप्शन नंबर ई बचता है। तो ऑप्शन नंबर ई है सरेंडर करना, यानी कि हम गिव अप कर रहे हैं। तो यस, ये यहाँ पे करेक्ट फिट होता है, क्योंकि कमिश्नर एडवाइस कर रहा है फ्यूजिटिव्स को कि खुद को सरेंडर कर दो ताकि आपको थोड़ा लीगल रिस्पाइट जो है वो मिल सके। तो यस, ऑप्शन नंबर ई जो है हमारा, ये हमारा करेक्ट आंसर है। So correct answer is option number E, surrender. The phrase to turn in means to surrender. कि to turn in का मतलब ये होता है कि गिव अप करना या फिर सरेंडर करना, यानी कि खुद को आप जो भी आपने किया है उसको एक्सेप्ट करना या फिर गिव अप कर देना कि मैंने क्विट कर दिया है, आगे और नहीं लड़ सकते, तो उसको बोलते हैं टू टर्न इन या फिर surrender. Now question number 4. Aniket was willing to go overboard for receiving a scholarship to pursue higher education overseas. तो अनिकेत willing कर रहा है to go overboard, overboard जाने के लिए, यानी कि कुछ एक्स्ट्रा करने के लिए वो willing है। क्यों? For receiving a scholarship to pursue higher education overseas. Overseas में हायर एजुकेशन परस्यू करना है जिसके लिए उसको स्कॉलरशिप का चाहिए, तो इसके लिए अनिकेत जो है he is willing to go overboard, यानी कि आउट ऑफ the way, यानी कि थोड़ा बढ़ के।
Now अब हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या हैं, तो remove, stretch, incur, liquidate, enhance, ये हमारे पास यहाँ पे 5 ऑप्शंस हैं। तो हमें बेटर चूज करना है। रिमूव यानी कि किसी भी चीज को हटा देना, तो फॉर श्योर ये इसका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन नहीं है क्योंकि वो विलिंग है ओवरबोर्ड जाने के, यानी कि कुछ एक्स्ट्रा करने के, रिमूव करने का यहाँ पे इसका मीनिंग नहीं है। Then stretch करना यानी कि किसी भी चीज को बढ़ाना, तो येस टू गो ओवरबोर्ड का यहाँ पे मतलब हो सकता है, तो ये it may be our answer, लेकिन हमें और ऑप्शंस भी देखने हैं। Now third है हमारा इनकर। इनकर का मतलब होता है कि कुछ भी चीज आप इनकर कर रहे हैं, यानी कि कुछ ऐसा है समथिंग जो आपको आपके पास आ गया है जो आपको फेस करना है, तो फेस करना है या फिर उसको सस्टेन करना है, तो उसको हम बोलते हैं कि इनकर। जैसे कोई डेप्ट है, कोई कुछ भी चीज है कि वो इनकर हो गई है, यानी कि सस्टेन अप करना पड़ेगा, तो बेसिकली ये इसका मीनिंग है जो कि यहाँ पे इससे बिल्कुल भी रिलेट नहीं करता है। तो कुछ भी सस्टेन करने की बात नहीं हो रही है, बल्कि ओवरबोर्ड जाने की बात हो रही है, यानी कि एक्स्ट्रा करने की बात हो रही है, तो ये भी हमारा करेक्ट ऑप्शन नहीं है। Now next जो हमारा ऑप्शन है it is liquidate. Liquidate ये लिक्विड से रिलेटेड है, तो बेसिकली इसका मीनिंग होता है कि किसी भी चीज को क्लोज डाउन कर देना या फिर ब्रेकअप कर देना, यानी कि उसको तोड़ देना या बंद कर देना, ये लिक्विडेट होता है। या फिर इन अदर लैंग्वेज लिक्विडिटी जिससे हम रिलेट कर सकते हैं, जो कि इकोनॉमिक की एक टर्म है, तो अगर हम उससे रिलेट करें तो यानी कि पे ऑफ कर देना, कि कोई भी चीज थी आपने वो पे ऑफ कर दी सो that आपका अब उसको क्लोज कर दिया है आपने उसको पे करके, तो ये भी यहाँ पे कोई इससे रिलेशन नहीं हो रहा है, वो ओवरबोर्ड जाने की बात कर रहा है, कुछ पे ऑफ करके क्लोज करने की बात नहीं कर रहा। सो ये भी यहाँ पे कल गलत ऑप्शन होता है हमारा। Then option number E is enhance. Enhance मतलब कि कोई भी चीज है आपकी उसको इनहांस करना, बूस्ट अप करना, स्ट्रेंथन करना, इंक्रीज करना, बेसिकली ये इसका मीनिंग होता है। तो यस यहाँ पे इनहांस भी हो सकता है, लेकिन इनहांस क्या करेगा वो, ये यहाँ पे इसका कोई मीनिंग नहीं आ रहा है, that is why ये ऑप्शन भी हम यहाँ पे नहीं चूज करेंगे, क्योंकि इनहांस वो कर रहा है लेकिन वो विलिंग है, अभी वो स्ट्रेच कर रहा है, इनहांस नहीं कर रहा है, खींचने की कोशिश कर रहा है तो वो ओवरबोर्ड यानी कि स्ट्रेच कर रहा है वो। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर आता है it is option number B, यानी कि stretch. To go overboard means be very enthusiastic, कि बहुत ही ज्यादा इंथुसियास्टिक है, विलिंग है कि नई नई चीजें वो सीखे ताकि वो ओवरबोर्ड यानी कि खुद को भी स्ट्रेच कर सके एंड कि उसको स्कॉलरशिप जो है वो मिल सके। So that is why our correct option is option number B.
तो आपको यहाँ पे सिर्फ मीनिंग पता होना इम्पॉर्टेंट है। अगर आपको वर्ड्स के प्रॉपर मीनिंग पता है तो आप डायरेक्टली उसको रिलेट कर सकते हो, या फिर आपको इडियम पता है तो डायरेक्टली आप उसको वर्ड से रिलेट कर सकते हो। यानी कि आपको इडियम का मीनिंग एंड जो हमारे वोकैब है आपकी वो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए ऐसे क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए। Then question number 5 and हमारा लास्ट वन है, the central bank was out of the idea that it was not suitable to bail out the ailing cooperatives. To bail out, यहाँ पे हमें इस वर्ड का मीनिंग बताना है। तो सेंट्रल बैंक है was of the idea कि वो सुटेबल नहीं है to bail out the ailing cooperatives. तो ailing cooperatives हैं उनको बेल आउट करने के। तो बेल आउट का यहाँ पे हमें करेक्ट मीनिंग बताना है एंड इसके लिए वर्ड्स हैं हमारे पास depart, alter, entertain, reverse and rescue. तो इन पांच में से हमें इसका करेक्ट ऑप्शन बताना है। तो बेल आउट का मतलब यहाँ पे बेसिकली रिलीज से रिलेटेड है कि किसी भी चीज को हम रिलीज कर रहे हैं। सो हमारे जो 5 वर्ड्स हैं, सो डिपार्ट यानी कि अबाउट टू टेक ऑफ, या फिर हम ट्रेन के लिए भी बोल रहे हैं कि वो डिपार्ट कर रही है, यानी कि कोई चीज जा रही है। तो यहाँ पे हम ऐसी कोई बात नहीं हो रही है सेंटेंस में, तो बेल आउट से ये कोई रिलेट नहीं कर रहा है। That is why option number A is wrong. Then alter, alter का मतलब होता है चेंज करना, कुछ कट डाउन करना या फिर इंक्रीज करना, यानी कि ऑल्टरेशन करना, उसमें कुछ चेंजेस करना। तो चेंजेस की बात भी यहाँ पे नहीं हो रही है क्योंकि ये यहाँ पे बेल आउट करने की बात कर रहे हैं, यानी कि कुछ रिलीज करने की बात कर रहे हैं, ना कि ऑल्टर करने की। Then entertain, entertain यानी कि एंटरटेन करना, फॉर श्योर ये तो इसका आंसर नहीं हो सकता। Then reverse, reverse यानी कि दोबारा उल्टा कर देना, तो रिवर्स भी यहाँ पे नहीं है। एलिंग कोऑपरेटिव्स को रिवर्स नहीं किया जा सकता, ये भी हमारा करेक्ट ऑप्शन नहीं है। तो रेस्क्यू, बेसिकली रेस्क्यू का मीनिंग होता है कि कोई चीज रिकवर कर रहे हो आप, तो यहाँ से इसका मीनिंग जो है ये करेक्ट फिट बैठता है। एंड बाकी अगर हम और ऑप्शंस को देखें तो वो भी यहाँ पे ऑप्ट आउट हो जाते हैं, लास्ट ऑप्शन हमारा यही बचता है। तो अगर आपको नहीं भी आता है तो भी अगर आपको वर्ड्स के मीनिंग पता है, that is why I said कि वोकैब स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। आपको वर्ड्स के मीनिंग पता है, इडियम का नहीं भी पता है तो आप रिलेट कर सकते हो, लेकिन अगर आपको दोनों ही नहीं पता है तो ये क्वेश्चंस आपके लिए फॉर श्योर डिफिकल्ट हो जाएंगे। एंड ऐसे क्वेश्चंस में तुक्का मत मारना, गलत हो जाता है। आपको बस अपनी वोकैब स्ट्रॉन्ग करनी है। वो कैसे करोगे आप, तो डेली आप न्यूज़पेपर पढ़िए, जो भी आर्टिकल्स हैं, ब्लॉग्स हैं, आजकल तो टेक्नोलॉजी है, स्मार्टफोन्स हैं सबके पास, तो जितना हो सके आर्टिकल्स पढ़िए, नए नए वर्ड्स जो आपको मिलते हैं, डेली के 2-3 वर्ड्स नए सीखोगे।
तो आपकी वोकैब ऑटोमेटिकली स्ट्रांग हो जाएगी। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास आता है it is option number E, that is rescue. कि रिकवर करने की बात हो रही है कि एलिंग कोऑपरेटिव्स को रिकवर करना पड़ेगा, ये आइडिया दिया है सेंट्रल बैंक का। So to bail out means to rescue someone from a difficult situation. ये डिफिकल्ट सिचुएशन से किसी को बचाना, रिकवर करना या फिर किसी को बचाने को हम बेसिकली कहते हैं कि रेस्क्यू करना, रिलीज करना। तो रेस्क्यू किया है, बचाया है, रिकवर किया है। सो ये यहाँ पे बेल आउट का मीनिंग है। तो इस तरीके से इडियम and phrases से रिलेटेड एग्जाम में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। And yes, 5 approx question exam में आते हैं। banking के एग्जाम्स एंड इंश्योरेंस के एग्जाम्स की मैं बात कर रही हूँ, उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। SSC में भी ये आते हैं, यस फॉर श्योर, लेकिन उसमें आपको ऑप्शंस 4 दिए जाएंगे एंड उसमें थोड़ा सा पैटर्न आपका अलग हो जाता है। तो ये इस तरीके से आते हैं। तो इडियम and phrases साथ ही साथ वोकैब आपको दोनों यहाँ से अपनी स्ट्रॉन्ग करनी है। तो ऐसे हम अगर मीनिंग देखते रहेंगे क्विजेज में तो आपको बहुत सारे वर्ड्स के मीनिंग तो साथ साथ पता चलते रहेंगे एंड साथ साथ आपको इडियम के भी एंड phrases के भी मीनिंग पता चलते रहेंगे। तो अगर आपको इससे बेनिफिट दिख रहा है तो स्टे ट्यून्ड विद अस, साथ ही वीडियोस हम और ज़्यादा शेयर करते रहेंगे। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम एक और नए टॉपिक के साथ। टिल that आप जो भी वीडियोस आ रही हैं उनको देखते रहिए, रिवाइज करते रहिए। अदर सब्जेक्ट्स की भी हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियोस अपलोड हों उनके नोटिफिकेशन आपको रिसीव होते रहें। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। So thank you so much for watching.